बालों की झड़ने की समस्या से आज की डेट में हर कोई परेशान है, चाहे बड़ा है, छोटा है, बुज़ुर्ग है, कोई भी। तो आज मैं आपको इतना सिंपल उपाय बताऊँगी, अगर आप बालों में कुछ अप्लाई भी नहीं करना चाहते हो ना तो भी आप अपने बालों की ग्रोथ को दुगनी तेज़ी से बढ़ा सकते हैं, साथ ही हेयर फॉल को इंस्टेंटली स्टॉप कर सकते हो।
हेलो एवरीवन, गुड मॉर्निंग। कैसे हैं आप सब? क्या आपके भी कम उम्र में ही बाल सफ़ेद होना शुरू हो गए हैं और आप बहुत ज़्यादा परेशान हो चुके हो? सर्दियों का मौसम है, मेहंदी, डाई या फिर कोई भी ऑयल लगाना भी नहीं चाहते हो, तो मैं आज आपको सिंपल उपाय बताती हूँ। आप यूज़ कर सकते हैं ये ड्रिंक। जी हाँ, ये आपको पीना है, आपको गर्मी का एहसास भी दिलाएगा, साथ में आपके वेट लॉस के लिए भी बहुत पावरफुल है, स्किन को अच्छी करेगा और साथ में आपके बालों को नेचुरली काला करने का एक लौता ये तरीका है। इस जी हाँ, इस वेट लॉस ड्रिंक की हेल्प से, वेट लॉस ड्रिंक भी आप इसे बोल सकते हो और अपने बालों को काला करने वाला ड्रिंक भी बोल सकते हो।
ड्रिंक को बनाने के लिए सबसे पहले तो आप कोई सा भी बर्तन ले लेंगे और उसमें डालेंगे एक गिलास पानी का। अब इसमें आपको ऐड करना है आंवला। इस तरह का ड्राई फॉर्म में आंवला अगर आप ऐड करते हो तो इसके बहुत अच्छे रिजल्ट आपको मिलेंगे। और जो मार्केट में मिलता है ना पाउडर फॉर्म में, तो उसमें ये रहता है कि अगर उस पर लिखा है कि आप उसे खाने में इस्तेमाल कर सकते हैं तो ही आप इस्तेमाल करना, अदरवाइज़ उसे आपको इस्तेमाल नहीं करना है। और ये जो सूखा आंवला है ना, तो ये आपको आयुर्वेद वाली शॉप पे बहुत ही ईजिली मिल जाता है। तो ये वाला आप, या फिर अगर आपके आसपास नियर बाई हैं आंवले, जैसे सीज़न आजकल चला हुआ था, तो स्टोर करके आप रख सकते हैं, सुखा करके रख लीजिए, फिर बाद में जैसे भी आप चाहें इसे आप खाने के लिए भी इस्तेमाल कर सकते हैं। और अगर आपको बालों में इस्तेमाल करना है, रेमेडी बनानी है, तो भी आप इसे इस्तेमाल कर सकते हो। तो मैंने यहाँ पे एक चम्मच लिया है, इसे आप ओवरनाइट भिगो करके रख लीजिए। सुबह जब आप देखोगे तो पानी का कलर ना गोल्डन हो जाता है। मैंने अभी ओवरनाइट भिगोया नहीं था, इंस्टेंटली अगर याद नहीं रहता है, हो जाता है कई बार याद नहीं रहता, तो आपको क्या करना है, इस तरह से आप एक गिलास पानी में एक चम्मच आंवला का ये जो सूखा आंवला है ये वाला ऐड कर लीजिए और उसको आपने डायरेक्टली चढ़ा देना है गैस पे। जब आप डायरेक्टली चढ़ा रहे हो ना तो आपको थोड़ा ज़्यादा देर तक उसे बॉईल करना पड़ेगा। मतलब जो ये एक गिलास हमने लिया है ना पानी का, तो ये आपका लगभग आधा रह जाना चाहिए, इतना देर तक हम इसे लो फ्लेम पे बॉईल करने वाले हैं। साथ ही हम इसमें कुछ और इंपॉर्टेंट चीज़ें ऐड करेंगे जो कि आपकी हेयर ग्रोथ को प्रमोट करेगी, प्लस आपके वेट लॉस के लिए भी बहुत ही अच्छी होती हैं। तो यहाँ पे मैंने लिए हैं ये कुछ पत्तियाँ हैं कड़ी पत्ते की, और कड़ी पत्ता आयरन से भरपूर होता है, बहुत सारे पोषक तत्वों का भंडार होता है। तो यहाँ पर बस आपको 10-15 पत्तियाँ इस तरह से फ्रेश लेनी है और इसमें डाल देनी है। अगर आपके पास ड्राई फॉर्म में है तो आप तब एक चम्मच के करीब वो उस तरह से भी डाल सकते हो। और कड़ी पत्ता आपके वेट को मैनेज करने के लिए भी बहुत ही ज़्यादा कारगर होता है। तो इस तरीके से आप ऐड कर दीजिए, बॉईल होने दीजिए। जैसे मैंने आपको बता ही दिया कि आपको इसके, इसको बिल्कुल लो फ्लेम पे बॉईल करना है।
अब मैं इसमें ऐड कर रही हूँ जीरा। जीरा, जिंक, फोलिक एसिड्स, आयरन, मतलब हर तरह के पोषक तत्वों का ये भी भंडार होता है। और वेट मैनेज करने के लिए तो सबसे नंबर वन, तो आपको लगभग आधी जैसी चम्मच के करीब आपको यहाँ पे ये जीरा भी ऐड कर लेना है। एक बात मैं आपको बता दूँ कि ये जो आपका जीरा होता है ना, तो एंटीऑक्सीडेंट से भी भरपूर होता है। मतलब कि अगर आपको बाल बहुत ज़्यादा झड़ते हैं उसमें भी ये बहुत ज़्यादा कारगर होता है। साथ ही मैं इसमें वन फोर्थ टीस्पून के जितना अजवाइन ऐड करूँगी। अजवाइन से क्या होगा, एक तो आपके वेट को मैनेज करने के लिए भी ये बहुत कारगर होती है, प्लस पोषक तत्वों का भंडार है, एंटीऑक्सीडेंट से ये भरपूर है, आपके बालों के लिए भी बहुत अच्छी होती है और आपके पाचन को दुरुस्त करने के लिए भी बहुत ही ज़्यादा कारगर होती है। और देखिए, हमें जो भी बीमारियाँ स्टार्ट होती हैं, बालों का झड़ना भी एक तरह से बीमारी ही है। जब हमारा पाचन तंत्र दुरुस्त होता है तो हमारा वेट भी मैनेज रहता है, <clears throat> प्लस हमें कोई बीमारियाँ भी नहीं घेरती। फिर चाहे हमारी स्किन है, हमारे बाल हैं, वो नेचुरली फिर अच्छे होते चले जाते हैं। स्किन पे ग्लो आता है, बाल आपके लंबे होते हैं, शाइनी, सिल्की शाइनी, जो सबको चाहिए कि हाँ हमारे बाल सिल्की शाइनी होने चाहिए, तो वो सारी चीज़ें हमारे खान पान पे बहुत ज़्यादा डिपेंड करती है। और आजकल इस तरह का लाइफस्टाइल है कि हम बहुत ज़्यादा जंक फूड खाते रहते हैं, पिज़्ज़ा, बर्गर या फिर बाहर की चीज़ें, तो उस वजह से वो हमारे जो पाचन पाचन तंत्र है ना, तो उसे अच्छी तरह से पचा नहीं पाता और गंदगी के रूप में हमारे पेट में ही वो चीज़ें इकट्ठी होती रहती हैं। तो इसलिए ये चीज़ें बहुत ज़्यादा कारगर होने वाली हैं। और इस ड्रिंक को अब देखिए, जब आपका आधा गिलास रह गया अभी मेरा, इसे मैंने छान लिया, ये देखिए इस तरह से। तो ये आपके वेट को भी मैनेज करेगा, प्लस आपकी स्किन के लिए अच्छा है, आपके बालों के लिए अच्छा है। इससे आपको खाली पेट पीना है, आप रोज़ इसे पी सकते हैं। जैसे चाय पीते हैं ना हम सुबह उठ के, तो चाय की जगह आप अगर इस ड्रिंक को पीना स्टार्ट कर देते हैं तो आप देखोगे खुद ब खुद आपकी स्किन में आपको फ़र्क महसूस होगा, बाल आपके अच्छे होते जाएंगे और वेट तो मैनेज रहेगा ही। तो हम थोड़े से आलसी हो जाते हैं, लेकिन आलस नहीं करना चाहिए। इस ड्रिंक को आप ज़रूर ट्राई कीजिए।
तो देखा ना आपने कितना सिंपल है इस ड्रिंक को बनाना। और टेस्ट की बात बताऊं, बहुत ही कमाल का इसका टेस्ट है, खट्टा खट्टा सा, क्योंकि आंवला खट्टा होता है और एंड में आपको मीठा मीठा सा एहसास होगा। मैंने इसमें शहद नहीं ऐड किया है और अगर आपके पास भी प्योर शहद हो तो ही आप ऐड करना, अदरवाइज ऐड नहीं करना, क्योंकि ऐसे भी इसका टेस्ट टेस्ट जो है ना बहुत ही अच्छा है। बाकी शहद से और भी अच्छा हो जाएगा, हम लोग थोड़ा मीठा मीठा सा। तो आंवले का स्वाद जो है ना, बोलते हैं ना बुजुर्ग लोग की बाद में पता चलता है, तो आप पी लीजिएगा, फिर आपको स्वाद और भी अच्छा आने ही वाला है। और जैसे मैंने इसके फ़ायदे आपको बता ही दिए, बहुत कमाल का ये ड्रिंक होने वाला है और आपकी सेहत के लिए बहुत फ़ायदेमंद।
ओवरऑल आपकी बॉडी के लिए मतलब इससे ज़्यादा अच्छा कुछ हो नहीं सकता। तो मैं तो भैया इसे ज़रूर पीती हूँ और नतीजा कि मेरे बाल जो है ना काले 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 होते ही जा रहे हैं और आप पूछते हो कि उम्र बढ़ रही है लेकिन बाल कैसे काले हैं, तो इसी की वजह से काले हैं। और रेमेडी भी मैं आपके साथ शेयर करती हूँ, रेमेडीज़ भी मैं टाइम टू टाइम अप्लाई करती रहती हूँ, क्योंकि देखिए एक्सटर्नली भी जो हमें पोषण चाहिए वो तो चाहिए ही चाहिए। तो उसके लिए आप रेमेडीज़ को ट्राई कीजिएगा, अगर आपने नहीं देखी है चैनल पे जाकर के देख सकते हो। और बाकी इस ड्रिंक को आप गर्म है, मैं आराम से इसका एंजॉय करूँगी, इसका टेस्ट भी अच्छा है तो मतलब आराम से पीऊँगी चाय की तरह। और तब तक आप भी चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना इस तरह के और भी अच्छे वीडियोस के लिए।
ये तो हो गई ड्रिंक वाली बात। अब बात करते हैं कि बालों में ऑयलिंग। देखिए बालों में ऑयलिंग करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है, नहीं तो बालों की जड़ें कमज़ोर होती जाती हैं, जो पोषण होता है ना वो नहीं मिलता है। और सर्दियों के मौसम में तो ऐसे भी खुश्क हवाओं की वजह से हमारी स्किन बहुत ज़्यादा ड्राई होती रहती है, तो स्कैल्प ड्राई हो जाते हैं, नतीजा कि बहुत ज़्यादा डैंड्रफ बालों में हो जाता है। तो ऑयलिंग के लिए मैं आपको बताऊँ ना, हम देखिए कोई भी ऑयल यूज़ करते हैं तो चिपचिपापन महसूस होता है, लेकिन नारियल का तेल एक ऐसा तेल है जो आपको ये बिल्कुल लाइट फील कराता है, मतलब वैसा चिपचिपापन महसूस नहीं कराता। तो यहाँ पर आपको ज़रूरत के अकॉर्डिंग मैं जस्ट स्कैल्प पे ही ऑयलिंग करने वाली हूँ, तो एक चम्मच के करीब आपको लेना है नारियल का तेल। सर्दियाँ हैं तो डबल बॉयल प्रोसेस से आप इसे गर्म कर लीजिए और गर्म तेल में आपको एक डालना है विटामिन ई का कैप्सूल। ये आपकी हेयर ग्रोथ को प्रमोट करेगा, बालों को अच्छा नरिशमेंट देगा। एंड साथ ही हम इसमें ऐड करेंगे कुछ बूंदें लेमन की। लेमन से देखिए जो हमारे स्कैल्प में बहुत ज़्यादा डेंड्रफ हो जाता है ना, उसके लिए भी बहुत कारगर है और विटामिन सी से भरपूर है, एंटीऑक्सीडेंट से भरपूर है, तो इन सारी समस्याओं को फाइट करने के लिए बहुत कारगर होता है। तो लगभग पाँच सात बूंदें आपको निचोड़नी है। देखिए यहाँ पे ऑयल जो है ना बिल्कुल जम गया, क्योंकि सर्दियाँ बहुत ज़्यादा हो रही है ना। तो अभी मैं फिर से इसको डबल बॉयल प्रोसेस से गर्म करूँगी, क्योंकि गुनगुना ही मुझे इसे अपने बालों में लगाना है। जो लोग सरसों का ऑयल या फिर कोई भी ऐसे चिपचिपा ऑयल लगाना पसंद नहीं करते ना, तो उनके लिए बहुत बेस्ट ये एक ऑप्शन है। तो अच्छी तरह से आप इसे मिक्स कर लीजिए और फिर अपने बालों में लगाइए। ओवरनाइट आप रख सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है।